Hello everyone, welcome to my YouTube channel Smart Classes with Ashish. आज हम आपको 12 और 13 जून 2021 की Current Affairs और उससे रिलेटेड Static GK कराने जा रहे हैं, जो कि आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगी। तो शुरू करते हैं आज की Current Affairs और Static GK से। पहला पॉइंट है आज का, यूनाइटेड नेशंस ब्यूरोक्रेसी के जो प्रमुख हैं वो अभी हाल ही में बनाए गए हैं, उनका नाम क्या है? तो उनका नाम है के नागराज नायडू, जो कि एक आईएफएस अधिकारी हैं और उनको एक साल के लिए यूनाइटेड नेशन ब्यूरोक्रेसी का प्रमुख बनाया गया है। ये पद जो है वो भारतीय प्रधानमंत्री के प्रधान सचिव यानी कि जो प्रिंसिपल सेक्रेटरी हैं और जो अमेरिका के राष्ट्रपति राष्ट्रपति के चीफ ऑफ स्टाफ हैं उसके पद के बराबर ये पोस्ट मानी जाती है। इसके अलावा कुछ स्टैटिक पॉइंट्स हैं इससे रिलेटेड। जो नाइन्थ सेक्रेटरी जनरल हैं यूनाइटेड नेशंस के, उनका नाम क्या है ये आपको याद रखना है, और ये भी याद रखना है कि नाइन्थ नंबर के कौन से हैं, तो ये हैं एंटोनियो गुटेरस, जो कि पुर्तगाल से हैं। यूनाइटेड नेशंस आप सभी को पता होना चाहिए कि कब फाउंड हुआ था, कब इस्टेब्लिश किया गया था। तो ये किया गया था ट्वेंटी फोर्थ अक्टूबर 1945 में, और सैन सैन फ्रांसिस्को जो कि कैलिफोर्निया में है, अमेरिका में, वहाँ पर इसको इस्टेब्लिश किया गया था और इसका हेडक्वार्टर है न्यूयॉर्क में। इसमें जो अभी करंट मेंबर हैं यूनाइटेड नेशंस में वो 193 कंट्रीज़ हैं। लास्ट कंट्री जो उसमें शामिल हुई थी उसका नाम था साउथ सूडान। प्रेसिडेंट जो हैं जनरल असेंबली के वो कौन है इस समय? जनरल असेंबली हर साल होती है और इसके हर साल एक प्रेसिडेंट बनाए जाते हैं। तो इस साल जो प्रेसिडेंट होंगे वो हैं अब्दुल्ला शाहिद, जो कि मालदीव के फॉरेन मिनिस्टर हैं। आपको ये भी याद रखना है। मूव करते हैं अगली न्यूज़ की तरफ। शिशु सेवा योजना, पूरा नाम है शिशु सेवा अचोनी योजना, ये किस राज्य ने लॉन्च की है? तो ये लॉन्च की है असम के सीएम डॉक्टर हेमंत विश्व शर्मा ने। और ये जो शिशु सेवा योजना है ये कोविड नाइन्टीन के जो ऑर्फन्स हैं, जो बच्चे हैं जिनके माता-पिता ख़त्म हो गए हैं, उससे रिलेटेड है। इसमें सात लाख इक्यासी हज़ार दो सौ रुपये उनके बैंक में फिक्स डिपॉजिट किए जाएंगे और साथ में पैंतीस सौ रुपये की मंथली सहायता दी जाएगी। और ये जो सहायता मिलेगी ये फिक्स डिपॉजिट जो हो जाएंगे उसी में से थर्टी फाइव हंड्रेड रुपीज़ की इनको मंथली सहायता दी जाएगी और ये सहायता ट्वेंटी फोर ईयर्स तक की आयु तक दी जाएगी।
इसके अलावा कुछ स्टेटिक पॉइंट की बात कर लेते हैं। तो स्टेटिक पॉइंट है इसका, इसके जो गवर्नर हैं असम के वो कौन है? तो जगदीश मुखी हैं। सीएम कौन है? डॉक्टर हेमंत विश्व शर्मा हैं। रामसर साइट आपकी इसमें शामिल है। रामसर साइट आपकी ईरान से रिलेटेड है और इस साइट में दीपोर व्हील जो कि असम में है शामिल है। Tea city of India Dibrugarh कही जाती है। राज्यों के साथ इसकी जो सीमाएं मिलती हैं वो सात राज्यों के साथ मिलती हैं, जिसमें अरुणाचल प्रदेश है, नागालैंड, मणिपुर, पश्चिम बंगाल, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम। इसकी दो देशों के साथ सीमाएं लगती हैं, वो दो देश हैं भूटान और बांग्लादेश। अभी हाल ही में पुलित्जर प्राइज़ दिया गया है। पुलित्जर प्राइज़ 2021 जो दिया गया है वो दिया गया है डार्नेला फ्रेजियर को। 2020 में मिनेपोलिस में जॉर्ज फ्लॉयड की हत्या का इन्होंने वीडियो बनाया था, जो कि एक 18 वर्षीय लड़की हैं डॉर्नेला फ्रेजियर, इनको इस पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। पुलित्जर प्राइज़ जो है वो जर्नलिज्म और न्यूज़पेपर के क्षेत्र में दिया जाता है और ये जो पुरस्कार है वो अमेरिका देती है। इस्टेब्लिश ये हुआ था 1917 में और ये जो विल बनाया था, वसीयत जो बनाई थी जोसेफ पुलित्जर, उसके अनुसार इसको इस्टेब्लिश किया गया था। इसमें जो अवार्ड प्राइज़ की जो मनी है वो है फिफ्टीन थाउजेंड अमेरिकन डॉलर। इसको कौन रिप्रेजेंट करता है? तो ये रिप्रेजेंट करता है कोलंबिया यूनिवर्सिटी। अभी हाल ही में प्रोफेसर राधा मोहन का निधन हो गया है। प्रोफेसर राधा मोहन कौन थे? तो ये उड़ीसा के पूर्व सूचना आयुक्त रह चुके हैं। पद्मश्री सम्मान इनको मिला था 2020 में। ये रिटायर्ड प्रोफेसर हैं इकोनॉमिक्स के। इसके अलावा ये सोशल वर्कर रहे हैं और इन्वायरमेंटलिस्ट भी हैं। इसके अलावा आपको पता होगा पद्मश्री जो सम्मान है वो देश का फोर्थ हाईएस्ट सिविलियन ऑनर है। इसके अलावा जो थर्ड आता है वो पद्म भूषण है और सेकंड नंबर पर पद्म विभूषण है। उसके बाद आता है भारत रत्न का नंबर। इसकी जो शुरुआत हुई थी पद्म अवार्ड की तो 1954 में इसकी शुरुआत हुई थी और ये हर साल रिपब्लिक डे पर दिया जाता है। सिर्फ एक्सेप्शन है आपका 1978, 1979 और 1993 से लेकर के 1997 तक। एशिया पैसिफिक उत्पादकता चैंपियन पुरस्कार, Asia Pacific productivity champion award किसको मिला है? ये मिला है आर एस सोडी को। आर एस सोडी कौन है? ये अमूल के मैनेजिंग डायरेक्टर हैं। आप सभी को पता होगा अमूल एक मिल्क डेयरी प्रोडक्ट बनाता है और ये गुजरात से रिलेटेड है। इसके अलावा जो मदर डेयरी है वो दिल्ली से रिलेटेड है और दिल्ली में उसका हेडक्वार्टर है और अमूल का गुजरात में है। इसके अलावा ये किसके द्वारा दिया जाता है? तो ये एक ऑर्गेनाइजेशन है एपीओ, एशियन प्रोडक्टिविटी ऑर्गेनाइजेशन, जो कि टोक्यो बेस्ड है, जापान बेस्ड है, उसके द्वारा ये अवार्ड दिया जाता है। मूव करते हैं अगले पॉइंट की तरफ। थर्टीन जून की इंपॉर्टेंट जो न्यूज़ है वो है किसे जी ए पी एच टैग का मानद सदस्य नियुक्त किया गया है। इसकी फुल फॉर्म क्या है G A P H T A G की? तो इसकी फुल फॉर्म है global air pollution and health technical advisory group. इसके ऑनरेरी मेंबर बनाए गए हैं प्रोफेसर मुकेश शर्मा, जो कि प्रोफेसर हैं आईआईटी कानपुर में। डब्ल्यू एच ओ का हेडक्वार्टर आप सभी को पता होगा, इसका हेडक्वार्टर जिनेवा में है, स्विट्जरलैंड में है। और डब्ल्यू एच ओ को डब्ल्यू एच ओ की जो फुल फॉर्म है वो है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन। इसके जो डायरेक्टर जनरल हैं वो हैं टेड्रोस अधेनॉम गेब्रेयसस, जो कि इथियोपिया से हैं। आपको ये भी याद रखना है। इसको जो इस्टेब्लिश किया गया था वो सेवेंथ अप्रैल 1948 को इस्टेब्लिश किया गया था, इसीलिए इसी दिन को वर्ल्ड हेल्थ डे के नाम से मनाते हैं। इस साल की जो थीम है जो कि एग्जाम में पूछी जाती है, इस साल की जो थीम है वो है building a fairer healthier world. इसमें जो मेंबर कंट्रीज हैं वो 194 हैं। अभी हाल ही में फोर्टी सेवन जी सेवन समिट हुई है, जो कि हुई है कार्बिस बे कॉर्नवॉल में, जो कि यूके में है। 11 से 13 जून तक ये मीटिंग हुई थी। इसमें क्या-क्या चीज़ें निकल करके आई हैं, तो उसमें दो चीज़ें आपके लिए इंपॉर्टेंट हैं। बी थ्री डब्ल्यू जिसको बोलते हैं बिल्ड बैक बेटर वर्ल्ड परियोजना, ये एक प्रोजेक्ट है जो कि वन बेल्ट वन रोड जो चीन का प्रोजेक्ट है उसके जवाब में बनाया गया है। इसके अलावा एक और चीज़ निकल के आती है कार्बिस बे डिक्लेरेशन। तो आपसे पूछ सकते हैं कि कार्बिस बे डिक्लेरेशन क्या चीज़ है, तो ये 47 जी समिट में पास हुआ था। इसका उद्देश्य है फ्यूचर पैंडेमिक जो हैं आपके कोविड नाइन्टीन के बाद उनको किस तरह से लगाम लगाई जाए। जी सेवन कब बना था, तो नाइन, ट्वेंटी फाइव मार्च 1973 में। इसके टोटल मेंबर हैं सेवन, इससे पहले आठ थे। रसिया भी इसमें शामिल था लेकिन रसिया को बाद में हटा दिया गया। अभी जो सेवन सदस्य हैं वो आपको याद रखना है कि कौन-कौन से इसमें सदस्य, सदस्य शामिल हैं, तो Canada, France, Germany, Italy, Japan, UK और यूएसए। इसके अलावा इसमें एक यूरोपियन यूनियन भी शामिल होता है मीटिंग में, जो कि एक गेस्ट कंट्री के तौर पर शामिल है। इस साल जो जी सेवन समिट हुई थी उसमें पांच कंट्री को इनवाइट किया गया था, जिसमें भारत भी शामिल है। और भारत के अलावा South Africa, South Korea, Italy और जापान भी इसमें शामिल थे। एक और बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है आप लोगों के लिए, किन देशों को यूएनएससी के लिए चुना गया? Which countries are elected to UNSC, United Nation Security Council. तो पाँच कंट्रीज़ को यूनाइटेड नेशंस सिक्योरिटी काउंसिल में शामिल किया गया है, जो कि नॉन परमानेंट मेंबर हैं, ब्राज़ील, यूएई, अल्बानिया, घाना और गैबोन। इनका कार्यकाल दो साल के लिए रहेगा, जो कि फर्स्ट जनवरी 2022 से स्टार्ट होगा इनका कार्यकाल। स्टैटिक पॉइंट इसके बनते हैं, जो यूएनएससी है उसकी फुल फॉर्म क्या है, यूनाइटेड नेशंस सिक्योरिटी काउंसिल। ये one of the six principal organs of United Nations है। जो प्रिंसिपल ऑर्गन्स है यूनाइटेड नेशंस के, उनमें से ये प्रमुख है। इसके अलावा आपका जनरल असेंबली भी इसमें इंपॉर्टेंट था, जो कि डिस्कस हो चुका है अभी। इसका फॉर्मेशन जो किया गया था वो हुआ था 24 अक्टूबर 1945। इसके पांच परमानेंट मेंबर्स आपको याद रखने हैं। इसमें टोटल जो मेंबर होते हैं वो 15 होते हैं, लेकिन पांच परमानेंट मेंबर और बाकी 10 होते हैं वो नॉन परमानेंट मेंबर, जो कि सिर्फ और सिर्फ दो साल के लिए नॉमिनेट किए जाते हैं। जो पांच परमानेंट मेंबर हैं इनके पास वीटो पावर होती है, और ये हैं चाइना, फ्रांस, रसिया, यूके और यूएसए। इसके अलावा आपको ये भी याद रखना है कि इंडिया कितनी बार इलेक्ट हुआ है नॉन परमानेंट मेंबर के लिए, तो वो एट टाइम्स इलेक्ट हुआ है। एक 1950 में, 1967, 1972, 1977, 1984, 1991, 2011 और जनवरी 2021। अगला पॉइंट है अंकटाड के नए महासचिव, new secretary general of UNCTAD कौन बनाए गए हैं? तो ये बनाए गए हैं रेबेका ग्रिनस्पैन, जो कि कोस्टारिका के इकोनॉमिस्ट हैं। अंकटाड की फुल फॉर्म आपको याद रखनी है, ये एग्जाम में पूछी जाती है। United Nations Conference on Trade and Development establish हुई थी 1964 में। पूरी डेट अगर बात करें तो थर्टीएथ दिसंबर 1964। इसका हेडक्वार्टर आपको याद रखना है Geneva, Switzerland. World Day Against Child Labour अभी हाल ही में मनाया गया है, तो ये मनाया जाता है ट्वेल्थ ऑफ जून को। इसकी जो थीम थी वो थी act now and child labour. तो ये आपके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे। आई होप आपको पसंद आए होंगे। हमारे यूट्यूब चैनल पर बने रहने के लिए धन्यवाद।